Hi guys, welcome to our brand new session of current affairs. आज की तारीख है 8 जुलाई 2021। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनाकल और frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि केंद्रीय मंत्री थावरचंद गहलोत को किस राज्य का नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है, तो इसका सही जवाब था कर्नाटका। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि भारत का दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम किस शहर में स्थापित किया जाएगा, तो इसका सही जवाब था जयपुर। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का। मोदी सरकार ने हाल ही में सहकार से समृद्धि के विजन को साकार करने के लिए कौन सा नया मंत्रालय बनाया है, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, सहकारिता मंत्रालय यानी मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन। तो मोदी सरकार ने सहकार से समृद्धि के विजन को साकार करने के लिए एक अलग सहकारिता मंत्रालय बनाया है। यह मंत्रालय देश में सहकारिता आंदोलन को मजबूत करने के लिए एक अलग प्रशासनिक, कानूनी और नीतिगत ढांचा मुहैया कराएगा। मंत्रालय सहकारी समितियों के लिए व्यापार करने में आसानी के लिए प्रक्रियाओं को कारगर बनाने और बहुराज्यीय सहकारी समितियों यानी मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्स एमएससीएस के विकास को सक्षम करने के लिए काम करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री ने कौन सा online course mobile app launch किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, मत्स्य सेतु। तो श्री गिरिराज सिंह केंद्रीय मत्स्य, पशुपालन और डेयरी मंत्री ने ऑनलाइन पाठ्यक्रम मोबाइल ऐप मत्स्य सेतु लॉन्च किया। ऐप को ICAR central institute of fresh water aquaculture Bhubaneswar द्वारा राष्ट्रीय मत्स्य विकास बोर्ड एनएफडीबी हैदराबाद के वित्त पोषण समर्थन के साथ विकसित किया गया है। यह तस्वीर में देखिए, ऑनलाइन पाठ्यक्रम ऐप का उद्देश्य देश के जल कृषकों के लिए नवीनतम मीठा जल कृषि प्रौद्योगिकियों का प्रसार करना है। मत्स्य सेतु ऐप में प्रजातिवार यानी स्पीशीज वाइज, विषयवार यानी सब्जेक्ट वाइज स्वयं शिक्षण ऑनलाइन पाठ्यक्रम मॉड्यूल है, जहां प्रसिद्ध जल कृषि विशेषज्ञ जलीय कृषि संचालन की बुनियादी अवधारणाओं की जानकारी देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बॉलीवुड के मशहूर अभिनेता दिलीप कुमार का हाल ही में निधन हो गया। उन्होंने किस वर्ष में पद्म विभूषण जीता था? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 2015। तो बॉलीवुड के मशहूर अभिनेता दिलीप कुमार का हाल ही में निधन हो गया। वह 98 वर्ष के थे। उन्हें 1994 में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार, 1991 में पद्म भूषण और 2015 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। उन्होंने तस्वीर में देखिए, वह 2005 से 2006 तक महाराष्ट्र से राज्यसभा में मनोनीत सदस्य थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, वर्ल्ड जूनोसिस डे कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 6 जुलाई। तो वर्ल्ड जूनोसिस डे हर साल 6 जुलाई को मनाया जाता है। जूनोसिस एक संक्रामक रोग है जो जानवरों से मनुष्यों में फैलता है। यह दिन जूनोटिक रोग रेबीज के खिलाफ प्रशासित पहले टीकाकरण के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। यह तस्वीर में देखिए, इस वर्ष की थीम है let's break the chain of zoonotic transmission. World zoonosis day फ्रांसीसी जीव विज्ञानी लुइस पास्टर द्वारा 1885 में रेबीज के खिलाफ पहली बार सफलतापूर्वक बनाए गए वैक्सीन को चिन्हित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एनटीसीए ने रामगढ़ विषधारी अभयारण्य को किस राज्य के बाघ अभयारण्य में बदलने की मंजूरी दी है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान। तो राजस्थान के बूंदी में रामगढ़ विषधारी वन्यजीव अभयारण्य को टाइगर रिजर्व बनाए जाने को लेकर केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्रालय ने सहमति दे दी है। वर्तमान में रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व में टाइगर टी नाइनटी वन और टी सिक्सटी टू बाघ हैं। वन विभाग के अनुसार रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व का कोर एरिया 39,920.51 हेक्टेयर का होगा, वहीं बफर जोन 74,091.93 का होगा। 2018 की बाघ जनगणना के अनुसार राज्य में तीन रिजर्व, सवाई माधोपुर में रणथंभौर टाइगर रिजर्व, अलवर में सरिस्का टाइगर रिजर्व और कोटा में मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व में 102 बाघ हैं। राजस्थान सरकार सवाई माधोपुर, कोटा और बूंदी सहित जिलों से गुजरने वाले तीन बाघ अभयारण्यों को जोड़ने वाला एक टाइगर कॉरिडोर विकसित करने की भी योजना बना रही है। बात करें यहाँ पर राजस्थान की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है जवाहर सागर चंबल, जसवंत सागर लूनी और राणा प्रताप सागर चंबल। नेशनल पार्क्स में आता है Ranthambore national park, Sariska tiger reserve, Keoladeo national park और डेजर्ट नेशनल पार्क। राजस्थान की कैपिटल है जयपुर, गवर्नर है कलराज मिश्रा, सीएम है अशोक गहलोत। वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है जयपुर सिटी और जंतर मंतर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, खादी प्राकृतिक पेंट का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, नितिन गडकरी। तो सड़क परिवहन और राजमार्ग और एमएसएमई मंत्री श्री नितिन गडकरी को खादी प्राकृतिक पेंट का ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया गया। खादी प्राकृतिक पेंट गाय के गोबर से बना भारत का पहला और एकमात्र पेंट है। उन्होंने जयपुर में खादी प्राकृतिक पेंट की नई स्वचालित निर्माण इकाई का उद्घाटन किया। नया संयंत्र Kumarappa national handmade paper institute Jaipur के परिसर में स्थापित किया गया है, जो खादी और ग्रामोद्योग आयोग केवीआईसी की एक इकाई है। पहले प्राकृतिक पेंट का निर्माण एक प्रोटोटाइप प्रोजेक्ट पर मैनुअल रूप से किया जा रहा था। केवीआईसी के अध्यक्ष हैं श्री विनय कुमार सक्सेना।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कोविड 19 संकटग्रस्त लोगों द्वारा किस देश में सफ़ेद झंडा अभियान शुरू किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, मलेशिया। तो मलेशिया में कम आय वाले परिवारों के कुछ निवासियों ने सफ़ेद झंडा अभियान या हैशटैग बेंडर पुटी यानी सफ़ेद झंडा आंदोलन के हिस्से के रूप में सफ़ेद झंडे लहराना शुरू कर दिया है। ये कोविड के कारण लॉकडाउन के बीच आर्थिक तंगी के संकट को व्यक्त करने के लिए ऐसा कर रहे हैं। मलेशिया ने एक जून को एक और लॉकडाउन घोषित किया है ताकि कोविड संक्रमण को नियंत्रित किया जा सके। बात करें यहाँ पर मलेशिया की तो इसकी कैपिटल है कुआलालंपुर, करेंसी है मलेशियन रिंगिट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, झारखंड के नए राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Ramesh Bais. तो भाजपा के दिग्गज नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री रमेश बायस को झारखंड का नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है। वर्तमान में त्रिपुरा के राज्यपाल रमेश बायस मौजूदा राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू की जगह लेंगे, जो छह साल के लंबे कार्यकाल से राजभवन में है। राज्य में यह पद संभालने वाली एकमात्र महिला मुर्मू ओडिशा की रहने वाली है। वह मई 2015 में राज्य की नौवीं राज्यपाल नियुक्त की गई थी। रमेश बायस छत्तीसगढ़ से हैं और सात बार लोकसभा में राजधानी रायपुर का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। उन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में केंद्रीय मंत्री के रूप में कार्य किया था। बात करें यहाँ पर झारखंड की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है पंचेत डैम दामोदर, तेनुघाट डैम दामोदर। झारखंड की कैपिटल है रांची, चीफ मिनिस्टर है हेमंत सोरेन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, रामविलास पासवान संकल्प, साहस और संघर्ष नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब है option number B, Pradeep Srivastava. तो हाल ही में रामविलास पासवान संकल्प, साहस और संघर्ष नामक एक पुस्तक का विमोचन किया गया है। 8 अक्टूबर 2020 को उनका निधन हो गया था। यह पुस्तक देश के अग्रणी दलित नेता और पूर्व केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री रामविलास पासवान की जीवनी है, जो 50 से अधिक वर्षों से राजनीति में सक्रिय थे। यह तस्वीर में देखिए, वह आठ बार लोकसभा के लिए चुने गए और 2014 से राज्यसभा सदस्य थे। प्रदीप श्रीवास्तव एक वरिष्ठ पत्रकार हैं, जो तीन दशकों से देश की मुख्यधारा की राजनीतिक रिपोर्टिंग कर रहे हैं। वह जनसत्ता से जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 4 जुलाई 2021 को किस पूर्व प्रधानमंत्री की 123वीं जयंती पूरे देश में मनाई गई? तो इसका सही जवाब है option number B, Gulzari Lal Nanda. तो 4 जुलाई 2021 को देश भर में पूर्व प्रधानमंत्री गुलजारी लाल नंद की 123वीं जयंती का आयोजन किया गया। प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु के बाद गुलजारी लाल नंद ने 27 मई 1964 को भारत के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली। इसके पश्चात 11 जनवरी 1966 को ताशकंद में प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु के बाद एक बार पुनः प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली। 15 जनवरी 1998 में अहमदाबाद में उनकी मृत्यु हो गई। सितंबर 1951 में उन्हें केंद्र सरकार में योजना मंत्री नियुक्त किया गया। वर्ष 1959 में उन्होंने जिनेवा में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन में भारतीय दल का प्रतिनिधित्व किया।
बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो सहकार से समृद्धि विजन को अचीव करने के लिए new ministry ministry of cooperation बनाई गई है। यूनियन मिनिस्टर फॉर फिशरीज ने एक online course mobile app Matsya Setu launch किया। एक्टर दिलीप कुमार का हाल ही में निधन हो गया। उन्हें 2015 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। वर्ल्ड जूनोसिस डे 6 जुलाई को मनाया जाता है। रामगढ़ विषधारी सेंचुरी को राजस्थान का टाइगर रिजर्व बनाया जाएगा। खादी प्राकृतिक पेंट के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं Nitin Gadkari. White flag campaign Malaysia में चल रहा है। झारखंड के न्यू गवर्नर बने हैं रमेश बाइस। रामविलास पासवान संकल्प, साहस और संघर्ष बुक प्रदीप श्रीवास्तव ने लिखी है। और 4 जुलाई 2021 को फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर गुलजारीलाल नंद का 123वां बर्थ एनिवर्सरी मनाया गया। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, झारखंड के नए राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री ने कौन सा online course mobile app launch किया है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.